किसान भाइयों, आज की डेट में ऐसा हो गया है कि फसल लगाने से पहले सोचना पड़ता है कि उसमें क्या डालें क्या नहीं, क्योंकि टेम्परेचर वैसा मिलता नहीं है जो कि फसल के अनुकूल हो। तो किसान भाइयों, आज हम इस वीडियो में यही बात करने वाले हैं कि आने वाली धान की फसल में खेत तैयारी के समय हमें क्या करना चाहिए जिससे हमारी कन्फ्यूजन दूर हो जाए कि हम फसल में क्या डालें क्या नहीं। किसान भाइयों, किसी भी फसल से अच्छी पैदावार लेने के लिए खेत तैयारी से रोपाई के पहले की खादों का सबसे इम्पोर्टेंट रोल रहता है। किसान भाइयों, खरीफ फसल का टाइम आ गया है, सभी किसान भाई खेत तैयारी में लगे हुए हैं, लेकिन सभी किसान भाइयों को ये कन्फ्यूजन रहती है कि खेत तैयारी के समय खेत में वो क्या डालें, डीएपी डालें कि पोटाश डालें कि यूरिया डालें। किसान भाइयों, यहाँ पे भी आपको यह देखना है कि आप कौन सी किस्म का बीज लगा रहे हैं, क्योंकि बीज के आधार पर ही उर्वरकों का प्रयोग होता है। किसान भाइयों, किसी भी फसल से अधिक पैदावार लेने के लिए गोबर या कंपोस्ट या हरी खाद का जरूर प्रयोग करें। बीज के आधार पर आपको कौन सी और कैसे खादों का प्रयोग करना है। तो किसान भाइयों, अगर आप बौनी प्रजाति के बीज का चयन कर रहे हैं तो किसान भाइयों, रोपाई के पहले खेत तैयारी के समय 100 से 130 किलोग्राम नाइट्रोजन, 60 किलोग्राम फास्फोरस, 50 किलोग्राम पोटास, साथ ही 25 किलोग्राम जिंक प्रति हेक्टेयर प्रयोग करना है। अगर किसान भाइयों आप बासमती प्रजाति के बीज का चयन कर रहे हैं तो किसान भाइयों 80 से 100 किलोग्राम नाइट्रोजन, 50 से 60 किलोग्राम फास्फोरस, 40 से 50 किलोग्राम पोटास, साथ ही 20 से 25 किलोग्राम जिंक प्रति हेक्टेयर प्रयोग करना चाहिए। किसान भाइयों, इस फार्मूले से अगर आप खादों का प्रयोग करते हैं तो धान क्या आप किसी भी फसल में फेल नहीं होंगे। इसके बाद फिर आप रोपाई करने के बाद आप पहली बार में सात से आठ दिन बाद यूरिया 15 से 20 किलोग्राम छिड़क दें। इसके बाद आप 25 से 30 दिन बाद 20 से 25 किलोग्राम यूरिया छिड़क दें। इसके बाद आप 50 से 60 दिन बाद 25 किलोग्राम खड़ी फसल में छिड़काव करें। किसान भाइयों, यह हमारा खुद का फार्मूला धान की फसल में उर्वरक देने का, जो कि हम पिछले कई सालों से इस फार्मूले से खेती करवा रहे हैं और हमारे क्षेत्र के किसान भाई इसका भरपूर लाभ उठा रहे हैं। तो यह थी किसान भाइयों धान की फसल में उर्वरक देने की एक छोटी सी जानकारी। हम आशा करते हैं कि किसान भाइयों आपको हमारी यह जानकारी पसंद आई होगी। तो मिलते हैं हम अपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।